नमस्कार आप भी सायद कर्मचारियों के लिए हैं आप लड़े नहीं कर्मचारी खुद हैं इको गॉर्डन में हमारा पुस्टिंग यहीं के हैं मतलब आप लोगे दर्णा परदसन आज कर रहे हैं और मुझे पता चला कि उन चास दिन हो गए आप लोगों को दर्णा परदस कोई दिकारी कोई नेता मंतरी यहां तक आया नहीं हमाई लोगे मांग सुनी जाए उन चाहाँ दिन में कोई अधिकारी आया कोई जनतर्दी आया आपकी बास सुनने के लिए नहीं आया भी तक कोई नहीं आया हम लोग परेशान है 12 साल गुजर चुके हैं तेरवा लग गय किया है कर यहीं चाहरा है हम लोगो का देखी है हालात क्या है 3 साल सुरू है हमारे लोगों का 800 रूपए का जो गौमन हुए है छाता खर नहीं कर थे Hija सक कॉति नहीं कोई एक दिया नहीं प्रश्टाला यह सामने आरहा है आर्सकों को रूटाला है करता है उसका गोटाला आट सो कौन रुपय गोटाला हो गे आज तक किसी को पता नहीं कहां किस खातें पैसा नहीं दिखनी रहा है तो पैसा हमारे बेटन से 10 परसंट की कटवती की जा रही है आज तक यहीं नहीं पता हम लोगों को पैसा हमारा है का मतलब जबाब की जारे हैं तो आप अज़ुक्ति है उसमें करता है अज़ा करता है लेकिन हमारा पैसा किस नहीं पता किसा शाक रहे हैं जी उसका आइड्रेस नहीं मेल पा रहा हैं? दस परसेंट उसके खाते नहीं खुले है आतक और अब आप सो तरोर हो चुका है हमारे अभिकारी उसको जकार कर रहे हैं और हम लोग वनचास दिन से बैटे हुए हमारी समस्याइं नहीं सुनी जा रहे हैं कि यहां पर करेंगे और हमारी समस्याइं जल्द से पूरी की जाएं लोगों का कहना यहीं है सरकार से काफी उमीद है क्योंकि जो है सरकार बीजेपी मुक्रिमंतरी आदिकरात योगी जी से काप की जादा उम्मीदे हैं चौकि यह बहुत ही फास्ट एक्षन लेने वाली सरकार मानी जाती है इसलिए लोगों को ये भरोसा है कि अपने समयदानिक अधिकार का उपियोग करते हुए यहां पे दरनापरदस लोगों के हित में फैसला दिला पाता है या नहीं हलाकि आज तक का इतियास तो कुछ और ही कह रहा है वैसे भी बीजेपी में लोग महापूर्स ऐसे भी है जो इतियास को बदनने के लिए जाने जाते हैं आप लोग समझी रहे होंगे जो मेरा कहने का मतलब क्या है फिलाल मेर उमीद तो यही है इस वीडियो को वाइरल होने के बाद में लोग अपना अपना प्यार देंगे और जंद जंद पहुंचाएंगे और सरकार तक यह बात पहुंचेगी सरकार इसके उपर जरूर कुछ ने कुछ पोजिटिव एक्शन जरूर लेगी